नमस्कार, खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी। आइए नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर। भोपाल गौ आधारित प्राकृतिक कृषि के विस्तार की दृष्टि से मध्य प्रदेश के भोपाल में लोक भारती की बैठक आयोजित की गई। इस बैठक के पूर्व महानगर के समीपस्थ ऐसे सफल कृषकों का उत्साही कृषकों का संपर्क संवाद समन्वय कराने का प्रयास किया गया। उनके खेतों का भी भ्रमण किया गया। इसके पश्चात उक्त बैठक में परस्पर संपर्क संवाद समन्वय आपस में ऐसी सज्जन शक्ति के बीच में बना रहे ताकि समाज में सात्विक सकारात्मकता का वातावरण बने, उनमें परस्पर संपर्क समन्वय संवाद की स्थितियां बनी रहें। इस दृष्टि से यह बैठक बहुत महत्वपूर्ण रही और आने वाले समय में मध्य प्रदेश में इस प्रकार के कृषकों का एक बड़ा कार्यक्रम करने की योजना पर विचार किया गया। बैठक के पश्चात प्रतिनिधि मंडल ने महामहिम राज्यपाल लालजी टंडन से भेंट की। महामहिम की भी गौरक्षण प्राकृतिक कृषि के प्रति विशेष रुचि है। वर्तमान सरकार का भी गौरक्षण के प्रति विशेष रुझान है। उस कर्म में प्रदेश भर में गौशालाओं का निर्माण तीव्र गति से हो रहा है। बड़ा कार्यक्रम करने की योजना में सरकार के भी प्रतिनिधि सम्मिलित होंगे और सुभाष पालेकर जी, जो कि इस विद्या के देश के सर्वाधिक प्रमाणित व्यक्तित्व हैं, उनका मार्गदर्शन भी बहुत उपयोगी होगा ताकि इसके आधार पर भविष्य में भी गौ आधारित प्राकृतिक कृषि के क्षेत्र वार छह दिवसीय प्रशिक्षण शिविरों का आयोजन किया जाएगा। सुखद संयोग यह है कि इसके पूर्व लोक भारती के प्रतिनिधि मंडल ने उत्तर प्रदेश में वहां की महामहिम माननीय आनंदीबेन पटेल से भी भेंट की एवं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भी भेंट की और इसके सफल परिणाम यह हुए कि उत्तर प्रदेश सरकार ने गौ आधारित प्राकृतिक कृषि को अपनी नीतियों में सम्मिलित करते हुए इस प्रकार के कृषकों के प्रोत्साहन समर्थन के लिए दीर्घकालिका योजना भी बनाई और नीतियों में भी सम्मिलित किया। इसी प्रकार की अपेक्षा प्रतिनिधिमंडल ने मध्य प्रदेश में भी इस विषय पर महामहिम राज्यपाल महोदय माननीय लालजी टंडन से चर्चा हुई और भविष्य में आधारित करने वालों का गुणात्मक कृषकों का व्यापक सम्मेलन मई माह में या सुभाष पालेकर जी की ओर महामहिम की शुभ तिथि के अनुसार निर्धारित किया जाएगा। समाज में व्याप्त विकृतियों की दुर्गंध का शमन इस प्रकार के सकारात्मक कार्य करने वाली सज्जन शक्तियों के क्रियात्मक पक्ष और व्यापक रूप से प्रसारित करने से जो सात्विक सकारात्मक वायुमंडल का निर्माण होगा। लोक भारती या उसके सहयोगी सरोकार की दृष्टि से Samay Jagat की भूमिका हम नहीं केवल अखबार हमारी भी है, सामाजिक सरोकार और एक संदेश पूरा देश के साथ कदम से कदम मिलाते हुए सहभागिता कर रहा है। अपेक्षा करते हैं कि समाज में इस प्रकार के एकल भाव से, संस्थागत भाव से, व्यक्तिगत भाव से जो भी व्यक्ति संस्था काम कर रहे हैं अपनी अपनी धुरी पर ऐसे लोकमंगल के कार्यों में एकजुट होकर समाज के वातावरण का निर्माण करें। यही अपने कर्तव्य की ओर, अपने हिस्से की ईमानदारी की ओर जीवन की सार्थकता है। खबर Samay Jagat के लिए भोपाल से संदेश नेमा की रिपोर्ट।
पर Samay Jagat, एक संदेश पूरा देश।